दोस्तों, अभी के समय में आतंकवाद एक बहुत बड़ा मुद्दा बन गया है। आतंकवादी पर या आतंकवादी संगठन पर पूरे विश्व में इसको लेकर बैठक किए जा रहे हैं, लेकिन इसके बावजूद भी पाकिस्तान एक ऐसा देश है जो कि आतंकवादी को पाल पोस रहा है। दोस्तों, विश्व के कई देशों के प्रतिबंध लगाने के बावजूद पाकिस्तान आतंकवादी संगठन को अपने यहाँ पनाह दे रहा है, उन्हें फला फुला रहा है। और इन्हीं सब कारणों से ईरान ने पाकिस्तान पर एयर अटैक किया। पिछले दिनों दोस्तों जो ईरान ने पाकिस्तान पे एयर अटैक किए हैं वो पाकिस्तान पे नहीं किए हैं। पाकिस्तान के आतंकवादी संगठन जैश अल अदल के ठिकाने के ऊपर एयर स्ट्राइक किए, लेकिन पाकिस्तान इसको अपने ऊपर हमला मान रहा है। और इसी के जवाब में पाकिस्तान ने भी ईरान पर एयर अटैक किया। कई सारे मिसाइलें पाकिस्तान ने ईरान पर दागी। तो दोस्तों, कहने का मतलब यह है कि ईरान और पाकिस्तान में अब युद्ध की स्थिति बन गई है जो कि काफी घातक है। दोस्तों, युद्ध 2022 में शुरू हुआ है, रूस यूक्रेन, फिर इजराइल और फिलिस्तीन, अब देखिए पाकिस्तान और ईरान, मतलब युद्ध भारत की तरफ बढ़ रहा है धीरे धीरे। भविष्य में जो हो वो तो देखा ही जाएगा। लेकिन तो दोस्तों, आपको ये जानना बेहद जरूरी है कि ईरान और पाकिस्तान में किसकी सेना ज्यादा मजबूत है। दोस्तों, आपको बता दें, पाकिस्तान युद्ध के मामले में हमेशा से भारत का कंपटीशन करना चाहा है। हालांकि उसने कंपटीशन कभी नहीं किया है, लेकिन इसी क्रम में पाकिस्तान की जो सेना है वो पूरे विश्व में 9वें स्थान पर है। यानी कि दोस्तों, पूरे विश्व में सेना की रैंकिंग में पाकिस्तानी आर्मी 9th number पे आती है, वहीं ईरान की आर्मी 14 नंबर पे आती है। तो इस वीडियो में आइए देखते हैं डाटा वाइज कि किसके पास कितनी सेना है, कितने टैंक हैं, कितने सबमरीन हैं, कितने एयरक्राफ्ट हैं, इन सब के बारे में पूरे डिटेल में बात करते हैं। तो इस वीडियो में लास्ट तक जरूर बने रहना, वीडियो काफी इंफॉर्मेटिव होने वाला है। तो दोस्तों, ग्लोबल फायर इंडेक्स के मुताबिक पाकिस्तान के पास टोटल एक्टिव सैनिक 6,54,000 है, वहीं ईरान के पास एक्टिव सैनिक 6,10,000 है, यानी कि यहाँ दोनों सिमिलर हैं। लेकिन दोस्तों, आगे जो डाटा आपको बताएंगे उनमें कहीं ना कहीं ईरान कमजोर पड़ता है पाकिस्तान से, और होना भी चाहिए दोस्तों। ईरान के पास सबसे जो मेन मुद्दा है, ईरान के पास एटम बम नहीं है, लेकिन पाकिस्तान के पास परमाणु बम है, वो भी भारत से ज्यादा परमाणु बम पाकिस्तान के पास है। और दोस्तों, पैरामिलिट्री यानी कि जो पैरामिलिट्री होती है, अर्धसैनिक बल, उनमें भी ईरान के पास 2 लाख के करीब पैरामिलिट्री फोर्स हैं, लेकिन पाकिस्तान के पास 5 लाख के करीब पैरामिलिट्री फोर्सेज हैं। और अगर हम टैंक की बात करें तो टैंक में पाकिस्तान काफी आगे है ईरान से। पाकिस्तान के पास 3742 यानी कि 3800 टैंक हैं, वहीं ईरान के पास लगभग 2000 के आसपास टैंक है। और दोस्तों, जो सैनिकों को ले जाने वाला बख्तरबंद गाड़ी होता है वो पाकिस्तान के पास 50,000 है और ईरान के पास ये पाकिस्तान से ज्यादा है। ईरान के पास 65,000 बख्तरबंद गाड़ी है, लेकिन ये युद्ध में उतना काम नहीं आता है। बख्तरबंद गाड़ी का काम होता है युद्ध में राहत सामग्री पहुंचाना, सैनिकों को एक जगह से दूसरे जगह ले जाना। बख्तरबंद गाड़ी का मतलब आप सीधे समझिए बुलेट प्रूफ ट्रक। और वहीं दोस्तों अगर हम फाइटर जेट्स की बात करें यानी कि एयरक्राफ्ट की बात करें तो उनमें पाकिस्तान के पास 1424 फाइटर जेट्स हैं, लेकिन पाकिस्तान के पास 531 फाइटर जेट्स ही हैं। और कहीं ना कहीं ईरान और पाकिस्तान का जो युद्ध होगा उसमें एयरक्राफ्ट ही ज्यादा काम आएंगे। लेकिन वहीं दोस्तों अगर हम अटैक फाइटर जेट की बात करें, जैसे हमारे पास राफेल है, तेजस है, ये सब अटैक एयरक्राफ्ट में आते हैं, तो वहीं पाकिस्तान के पास अटैक एयरक्राफ्ट में लगभग 397 अटैक एयरक्राफ्ट हैं और पाकिस्तान के पास 397 एयरक्राफ्ट हैं और ईरान के पास 186 अटैकिंग एयरक्राफ्ट हैं। लेकिन दोस्तों एक चीज ये भी है ईरान के पास ज्यादा, वो है सबमरीन। सबमरीन ईरान के पास 19 है, 19 सबमरीन ईरान के पास है और पाकिस्तान के पास 8 सबमरीन है। वैसे भी दोस्तों पाकिस्तान शुरू से ही नेवी के मामले में कमजोर रहा है। पाकिस्तानी नेवी हमेशा से पाकिस्तानी एयरफोर्स और पाकिस्तानी आर्मी से कमजोर रही है, तो कहीं ना कहीं पाकिस्तान यहाँ कम पड़ जाता है ईरान से। और दोस्तों इन डाटा के बावजूद जो पाकिस्तान के पास है वो है एटम बम, जो कि अपने आप में सभी अस्त्रों का काट है। तो इसीलिए ईरान को सोच समझकर आगे बढ़ना चाहिए। बाकी आपको ये वीडियो कैसा लगा? और दोस्तों इस युद्ध पे यानी कि ईरान के एयर अटैक पाकिस्तान पे किया और पाकिस्तान ने मिसाइल ईरान पे दागे, इसमें आप अपना क्या राय रखना चाहते हैं ये हमें कमेंट में जरूर बताना। बाकी दोस्तों आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक जरूर कर लेना और इसी तरह के नॉलेजेबल वीडियो पाते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। आपका दिन शुभ हो। आपसे मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद।